बिहार का बड़ी टीम ने किया जीत हासिल महराज टीम को हरा कर जीता कास पदक अपराधियों के होसले हुए बुलन दिन्दा हाडे दिया लूट की घटना को अंजाम मामले की जाच मिजुटी पुलिस गटिया सामागरी से बन रहे चबूत्रे नगरवासियों ने किया विरोध राश्री जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष ने किया बड़ा दावा देश के अग्दे प्रधान मंत्री होंगे नितिसकुमार नेता प्रतिपक्ष सम्राड चौधरी का जनसुन वाई कारकरण कारकरण पिदौरान नितिसकुमार पर जम कर किये का टाप्ष नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का खबर बेतिया से है जहां घाने कोहरे की वज़ा से नरकाटिया अगंजय लोरिया मुख मार्ग में SBB की बस और एक ट्रक में आमने सामने से भीडन्त हो गई इस हाथ से में SSB के छे जवान समे ट्रक चालक भी घायल हो गया सूचना पर पहुचे शिकारपूर पुलिस घायल जवान वा ट्रक चालक को अनुमंडली अस्पताल में भरती कराया हाला कि घायल सभी जवान खात्रे से बाहर बताये जा रही है दुरगटना घाने कोहरे की वज़ा से हुई है फिलहाल पुलिस मामले की चानबीन में जुटी हुई है जवान कहीं जा रहे थे और उधर से ट्रक आ रहे थी ठक्कर हुई है इस्थिती नियंतरन में है सब कुछ ठीक है जवानों को भेजा गया है हो श्पीडल भागलपूर कलेक्टरेट इस्थित समिक्षा भवन में जिला इस्तिरी समनवे एवं अनुष्ट्रवर्ड समिती की बैठक सांसद अजय मंडल की अध्धक्षता में की गई जिसमें जिले की विधायक को सहित जिला पदाधिकारी सहित सभी विभागों के पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया राजसरकार और किंद्र सरकार की योड से चलाई जा रही विकास योजनव की समिक्षा की गई वही धीमी गती से चल रहे विकास के कारों में तेजी लाने के नर्देश दिये गए सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो परगती रिपोर्ट में परगती पर है कि यहां जहां कम्यां पाई गई वह कम्यां को सुधार करने का निर्देश किया भागलपूर तिलका मांजी भागलपूर विस्विद्याले प्रदर्सन कारियों का अड़ा बन गया है। परिफ्षाति थी 19 जैन्वरी से की गई है परिफ्षार्थियों की मांग है कि परिफ्षाति थी बढ़ाई जाए। अभी कॉलेज में बाकी कॉलेज में अडमिशन चली रहा है। अब ही 10 दिन पहले अडमिशन का चल रहा था। दस दिन भी नहीं हुआ है। अभी हमारा अडमिशन हुआ है तो आप कॉलेज से पूछे क्या पढ़ाया है। स्लेबस कम्प्लीट हुआ है, आर्स है, वो अराम से दिर देगा, वो उसमें कुछ भी लिखिया, I don't care, जिसका एकाउंट सोनर्स है, क्यमेस्ट्री है, बोटनी है, जोलोजी है, वो सब चार पेपर इतने कम दिलों में कैसे कम्प्लीट करेंगे। ने होमगार ट्रेनिंग सेंटर जरुआ वैशाली का निरिख्षड किया, इस अफसर पर डीजे सोभा अहोतकर ने परिख्षड से समंधित सभी बिंदूओं पर निरिख्षड किया, और उन्होंने कहा कि भवन का निर्मार बहुत ही अच्छे से हुआ है, और इसका रख रखा चोटी मोटी कमिया है, वो हमने इनको कह दिया है, वो कितर है, खबर मुकामा से है, जहरास्टी चैंपियंशिप फेडरेशन कब तमिलनाडु में बिहार कबड़ी टीम ने महरास्ट टीम को हरा कर, कास पड़क जीता बिहार कबड़ी टीम में मोकामा की जीत बेटियां शामिल थी, जिनका मोकामा घहाट बेबाड संख्या 27 की पारसद अर्चना कुमारी के नेतरित में सैकडो ग्रामी नोए भव स्वागत किया, वतादे मौके पर अर्चना कुमारी ने कहा कि ये हमारे वा कि अर्चना की जीत बेटियां शामिल ने के लिए जाए लिए जाए जाए वागत कि अर्चना कर दोब प्लेस लगाओ ये अच्छा आट टीम में थाड़ प्लेस लाना बहुत बड़ा बात है अम लोग माहडाश्ट जो कि सबसे अची टीम है उसको बढ़ाके पिर चंडी ने जिस्केष लगाश्ट टीम फ़हां लोग होड़ा के से मीपाइनल ने पहुचे है तो लोग को अठाने हैं इसले बार भी हम लोग हए अच्छी थीम है इसले बार हम लोग हर याना से हीरे लिए कि निग्स लगाज़ा निगे की कि सब रोग हमोग आरा से लिख प्र यो इसमें हमारे भावे हैं मिख्या जी वो उनका भी बनेवाद करते हूं और मेरे कुछ इनों ने खेलना से भाया देती जी और हम अगें खेलने के लिए देलता है आज हम लोग जो कछ भिया इंटरीजे से हैं अगर खेल का नाम जो है परशानी अगर ने जैलेगी, तो फिर मजबूत होगी है, लेकिन है क्या कि थोड़ा सास्योग हो 증 masculine है को हम चाहते हैं वो जो है सो में अगर घास काटन अगर खेत में जाएगी उसके बाद भी खेलेगी मतलब खेल को एक सेंटर जो है सो वो लोग अपने जीवन में बना लिया है अच्छा लग रहा है हमारे ही काउं समाच की एरो बेटना है अच्छा लग रहा है काउं घर से कोई बच्ची जो निकल कर रास्टी असकत पर अच्छा परदर्कल करती है तो कारूट तो हता ही है खबर मोतिहारी से है जहां अरेराज नगर में एक CSP पर धावा बोल अपराध्यू ने 2,30,000 रुपए लूट कर फरार हो गये बतादे घटना दुपहर करीब 2 बजे की बताई जा रही है वह इघटना के सूचना मिलने पर अरेराज के सरकिल इंस्पेक्टर और अरेराज ओपी थाना के प्रभारी ने मौकी पर पहुच कर जाच शुरू की खबर मोतीहारी से है जहां जीले के पकड़ी दयाल नगरपंचायत वार्ड नमबर 12 रमपुर्वा में घटिया समागरी से बन रहे चबूत्रों को देखकर वहां के उपस्तित लोगों ने इसका विरोत किया जिसके बाद वहां के उपस्तित लोगों ने बड़े पदाधिकारियों से जाच की मांग की इस संबन में कारपालक पदाधिकारी अजैकुमार ने बताया कि अभी हमारे कनी अभियंता छुट्टी पर हैं उनके आने पर इस्त्यबूत्रे के गुरुवत्ता की जाच कराई जाएगी और गुरुवत्ता में रुटी पाय जाने पर फिर से बनाने का आदेश दिया जाएगा तो जो मसाला जो बना हुए है तो जो कम से कम सरकारी जो निवट से आया है तो इसको मतलब कम से कम ठीक डार गोतीन ने तो माल बनाना था जाए ना बालू किस पर करका अब तो बुड़ी गंड़ा का जो लोकल बालू है वह है काम कर रही था ना हुखाई तो ने ठीक कर अलगा काम कर रही था ना हुखाई तो ने ठीकर अलगा क्या वोग उसके गुनवत्ता की जाच कराएंगे और अधी गुनवत्ता तुर्टिपूर्ण पाया गया तो उसका निर्मान पुना कराया जाएगा अनथा उस योजिना का भुगतान लंबित रहेगा भले ही नालंदा जिले में नगर निकाय का चुनाओ संपन हो गया हो लेकिन इस चुनाओ से जुड़े आरोप अपरत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है ताजा मामला अस्थामबा नगर पंचायत का है जहां जनता ने अपना जनादेश देते हुए लाडली सिनहा को मुख पारसत पत पर चुनाओ से जिताने का काम किया है भले ही मुख पारसत पत पर लाडली सिनहा चुनाओ जीत गई हो लेकिन चुनाओ से जुड़े बिवाद खत्में नहीं हुए हैं बतादे मुख पारसत पृतियाशी शिव बालक यादव ने कहा कि इस नगर निकाय के चुनाओ में अस्थावा नगर पंचायत से लाडली सिनहा ने चुनाओ आयोग इवं अन पदाधिकारियों के आँखों में धूल जोक के तीन बच्चे की जगहा दो बच्चे को ही कागज में दर्शाया है जबकि राजी की सरकार ने 2008 में ही कानून बनाया था कि जिनके तीन बच्चे होंगे वह कोई भी चुनाओ नहीं लड़ सकता लेकिन नव निर्वाचित मुख पारशन लाडली सिनहा ने तीन बच्चे की जगह चुनावी दस्तावेज में दो बच्चे को ह की दर्शाया है पूर्व मुख पारशन प्रतियासी सिववबालक यादव ने जिला प्रशासन से इस मामले को लेकर उचित कारवाई करने की मांग की है वेजर विए सरकार उननाया से 2008 में की या लेकिन लाडली सिनह की सतीं तीन संतान है और उसमें भीजन भीजन परकार का उम्र है जो की यहां गया कि उसका बच्चा पैदा जो भी लिए है वह हर्टरिप्रेजय की सुर्ज्य wichtig मिलिया और उसके वाद इनगर पंचाइत यंध थामा के पता धिकारी हैं वह हैं यहीं चाहता हूं कि मानिये जीदा धिकारी महुत है यह डॉक्टर के टीम गत्रित करके जांच करा के उचीद कारवाई करें रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए बने रहे प्राइम टीवी के साथ क्या आप घर बैठे कुछ खरीबना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें SKB Market.in SKB Market.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके SKB Market.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा उदेश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे है SKB Market.in शॉपिंग सुकून के साथ 83 दिगजों से जानेंगे राजनीतिक दावपेज अफसर शाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी तांसर से लेकर विधायक तक AIS से लेकर IPS तक सबसे होगी बार शक्सियात शनीवार और रवीवार शाम साथ बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है रुकरते हैं खबरों के ओर खबर नालंदा से है जहां चुनावी रंजिस को लेकर एक दरजन बदमासों ने एक दुकानदार के साथ मार पीट करते हुए डेर लाख रुपे कैश और मोबाइल लूट लिया जिसके बाद घटना की संदर में पीडित ने पुलिस को जानकारी दी मामले की सूसना मिलते ही पुलिस ने मामले में च्छानबीन शुरू की और राज़त निता समेट 10 आरुपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया अपने मीतर से बात कर रहे थे किस ज्यादा है अपने दुकान पर क्याची का दुकान पर मोटर पार्ट का दुकान पर हम ख़डाओ करके बात कर रहे थे दस लड़क आया आकर करके डायरेक्ट बोला चुनाव जी तनिया वेटा घमंड में ही इराद यू रुक वह दस्वन मिलकर के घुस गिया मेरे अंदर पहले पकड़ करके पैकट से पैसा निकाल लिया और एक है कि पटक के दाबले है कितना पैसा निकाल रुपिया था खबर पटना से है जहां राष्टी जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदा नंद सिंग ने बड़ा दावा किया और सीधे तोर पर कहा कि नितीश कुमार देश के प्रधान मंतरी बनेंगे और लालू प्रसाद यादव ने उनको आशिरवाद दे दिया है और उसके तिल लगा दिया है जो दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन यह तिलख प्रधान मंतरी बनने की उनकी यात्रा को सुल्हब करेगा और लालू प्रसाद यादव का शिरवाद जाया नहीं जाता है भारत की परधान मंतरी को बनाया की नहीं बनाया लालू प्रसाद ने भारत की परधान मंतरी की कुर्शी पर देवगवडा जी को गुजरा जी को बैठाया की नहीं बैठाया मैं पहले भी कर चुका हूँ बिहार बदलाव करता रहा है अब बिहार श्रह महापर रहकर की देश को बदलेगा पटना में जाती गत गरना आरंब हो गई है जिसको लेका डिप्रिसीम तेजस्वी यादव ने कहा कि तेजस्वी मानते सूबे के लिए जाती गत जनगरना बहुत ही जरूरी विशे है इससे सभी वर्की जनता को लाब होगा और सरकार को बजटी प्रवधान करने में सहूलियत होगी तेजस्वी यादव ने आर्थिक सर्वेक्षर समेत उन्होंने गरीब परिवारों दलितों पिछडों और वन्चितों के हित में इसे माना है साथ ही उन्होंने कहा पितावा राजद सुप्रिमो लालु प्रसाथ के साथ मुख्यमंत्री नितीज कुमार की भी साराहना की इसको लेकर के हम लोग शड़क पर भी उतरे थे और लालु जी के रहते हुए यूपीय की सरकार ने मर्मौन जी की सरकार ने ये कराया भी था कास्ट बेस सर्वेड जो है वो कराया गया था उसमें सारी चीजे थी लेकिन बाद में भाज़पा के लोगों ने इसको डेटा को करण पता दिया खबर पटना से है जहां विधान परशत के नेता प्रतिपक्स समराठ चौधरी का जनसुनवाई कारकरन के दोरां सीम नितीस कुमार ने कहा कि हम देश की यात्रा करेंगे वहीं इस दोरां समराठ चौधरी ने कहा कि बिहार में उनको कोई नहीं पूछ रहा है बड़ा दूरभाग है कि 17 साल राज करने के बाद वो समधान यात्रा पर हैं और समधान यात्रा का मतलब कि अब वो राजनीतिक समधान की तलाश में हैं नितीज कुमार जी अब राजनीतिक तोर पर विहार में पूरी तरश समाप्त हो चुके अब उनका कोई अस्थित नहीं है जितने दिनों तक विदायकों के बल पर वो सत्ता में बने रह सकते रहेंगे किसी दिन भी उनको कल्यान विगा में आसरम में बैठने की पूरी विष्था खड़ी हो जाए रोहतास के डेहरी अनुमंडल अंतरगत अकबरपूर प्रखंड स्थित बन रेंजर के ऑफिस के बाहर उग्र वनवासियों ने महिला की मौत के बाद आगजनी की घटना को अंजाम दिया इस दोरान प्रशासनी का अधिकारियों और प्रदर्सन कारियों के बीच जड़ा भी हुई प्रदर्सन करहे ग्रामीड वन विभाग के उच अधिकारी और प्रदर्सन इस्थल पर बुलाने की मांग कर रहे थे वनवासी वन विभाग के कार्याले के मुख गेट को तोड़ कर परिसर में घूस गए और जम कर तोड़ फोड़ की आनियंत्रित भीड़ पर काबू पाने में प्रशासन आसफल रही सहरसा पतरघट उपी शेत्र के पतरघट पंचायत के मानिकपूर में लगी आग से तीन परिवार का घर सहित लाखो की संपत्ती जलकर राख हो गई हाला कि ग्रामीरों के द्वारा काफी प्रियास के बाद आग पर काबू पाया गया तब तक लाखो की संपत्ती खाक में तबदील हो गई जिसको लेकर वही मुख्या पृत्याशी राजा यादव ने बताया कि चूलह से निकली चींगारी से घर में आग लगी है घटना की सूशना पाकर पतर घट ओपी अध्यक्ष ने पुलिस बल के साथ पहुचकर घटना करम की जानकारी प्राप्त करने में जुटी है तो वही अचला निरिक्षक ने बताया कि आग लगने की जानकारी मिलते ही घटना इसल पर पहुचकर सरकारी मुआवजा देने का आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉग इन करें SKB Market.in SKB Market.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके SKB Market.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उदेश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतरराश्ट्रे स्तर पर पहुंचाने जा रहे है SKB Market.in शॉपिंग सुकून के साथ